Facebook पर विवाद बढ़ता ही जा रहा है। पहले इस पर यह आरोप लगा कि Facebook भारतीय जनता पार्टी का समर्थन करता है, उसके नेताओं की हेट स्पीच नहीं हटाता है, और अब नया आरोप ये लग रहा है कि इसने BJP के कहने पर कुछ लोगों के Facebook पेज को हटा दिया है। जी हां, एक खबर के अनुसार पिछले साल लोकसभा चुनाव के पहले जनवरी में BJP ने चवालीस Facebook पेजों की शिकायत ये कहकर की कि उनकी पोस्ट अपेक्षित मानकों के खिलाफ है और तथ्यों से परे है। बता दें कि Facebook से 14 पेज हटाए जा चुके हैं, वो इस समय Facebook पर नहीं है। जिन पेजों को हटाया गया है उनमें से प्रमुख है Bhim army, we hate BJP, Congress का समर्थन करने वाले अनाधिकारिक पेज और द ट्रुथ ऑफ गुजरात। इनके अलावा पत्रकार रवीश कुमार और विनोद दुआ के पेज भी हटाए जा चुके हैं। इतना ही नहीं, BJP ने पिछले साल नवंबर में Facebook इंडिया से कहा कि वो 17 पेजों को प्लेटफॉर्म पर वापस ले आए और 2 पेजों को मोनेटाइज कर दें। ये पेज थे द चौपाल और ऑप इंडिया के। मोनेटाइज करने से इन्हें अपने कंटेंट पर बाहर से पैसे मिलने लगते। Facebook ने BJP के कहने पर जिन 17 पेजों को बहाल कर दिया उनमें से ज्यादातर कन्नड़ भाषा में है, जिनका कंटेंट पोस्ट कार्ड न्यूज से रहता है। बता दें कि पोस्ट कार्ड न्यूज के संस्थापक महेश वी हेगड़े हैं, जिन्हें मार्च 2018 में बेंगलुरु सांप्रदायिक बैर और नफरत फैलाने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। उन पर फेक न्यूज प्रसारित करने का भी आरोप था। बेंगलुरु पुलिस ने यह पता लगाने की कोशिश की थी कि क्या उनके तार BJP से जुड़े हुए हैं। हेगड़े की ओर से अदालत में पेश होने वाले BJP के सांसद तेजस्वी सूर्या थे। ये वो तेजस्वी सूर्या हैं जो नफरत फैलाने वाले ट्वीट को लेकर विवाद में रह चुके हैं। ये भी कहा गया है कि फरवरी 2019 में मालवीय ने ईमेल में लिखा था कि उनकी Facebook के अधिकारियों से बात हुई थी और वो अधिकारी BJP की ओर झुकाव रखने वाले पेजों की सुरक्षा को राजी हो गए थे। इसी तरह मालवीय ने कहा, I support Narendra Modi जैसे पेज थे जिन्हें कार्यकर्ता अपनी ओर से चलाते थे और वो डरे हुए थे कि, कि उनके पेज को हटा दिया जाएगा। हमने Facebook से बात की थी और कहा था कि वो अपना काम सही तरीके से करें, हम अधिक पारदर्शी प्रणाली चाहते हैं, पर Facebook ने कुछ दूसरा ही सोचा है। हमारी न्यूज़ आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी सारी अपडेट्स आपको मिलती रहें।